अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक हैं? आज मैं आपके साथ BB Glow ट्रीटमेंट के हवाले से ही जो मैंने अपनी मेरी पिछली वीडियो थी उसी की कंटिन्यूटी है, उसी का तसलसल जारी है। और चूँकि वो वीडियो ऑलरेडी इतनी लेंथी हो गई थी कि मैंने उसको फिर दो से तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया। पहली वीडियो में मैंने आपको BB Glow की ट्रीटमेंट की इंफॉर्मेशन दी कि है क्या चीज़। आज मैं आपको Dr Pen के हवाले से बात करूंगी कि Dr Pen जो है वो किस तरीके से काम करता है और आप उसको ये कैसी, उसकी लुक क्या है, दिखाई कैसा देता है और इसमें आपको इसको इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। और मेरी जो तीसरी वीडियो होगी वो प्रॉपर मेरी डेमो होगी जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इसका इस्तेमाल, यानी आप इसको अपने अपने फेस के ऊपर कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं इंस्टेड के दूसरे के फेस के ऊपर आप इस्तेमाल करें। दूसरे के फेस पे तो वही मेथड है, बट अपने फेस पे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, आ, मेरे पास जो है, जो Dr Pen की जो मेरे पास पैकिंग मौजूद है, वैसे तो ये आ, एक उसके अंदर आता है, बॉक्स के अंदर आता है, लेकिन मैं आपको इसकी पैकिंग, ये मेरे पास इस तरह पाउच है, ये पाउच, ठीक है, और इस पाउच के अंदर दो कार्टेज हैं ये नीडल्स के, ठीक है, इस तरीके से पैक्ड हैं और ये स्टेरिलाइज्ड होते हैं, ये नीडल्स स्टेरिलाइज्ड होती हैं, इनको हम नीडल्स कहते हैं, जो आपने इससे Dr Pen के साथ लगानी है। जो तीसरी चीज़ है इसके अंदर, इसकी ये पावर पावर प्लग है, यानी इसके साथ लगा के आपने इसको, मैं आपको दिखाती हूँ, मेरे पास जो Dr Pen है वो इस तरह के पाउच के अलग से उसका इसका बैग पाउच है जो हम इसके अंदर वो ये है, और ये देखें ये Dr Pen है ये, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा क्लोज करती हूँ और आप ये देखें कि इसके ऊपर आपको नंबर्स फील हो रहे होंगे, ये नंबर्स लगे हुए हैं, ये आपने ये नंबर्स आपको शो करते हैं कि आपने कितनी गहराई तक इसको, जो नीडल है उसको कितनी गहराई तक स्किन के अंदर लेके जाना है। और इसके साथ इसको हम अटैच करते हैं। आ, ये देखें इसका जो बैक पे, ये इसकी यहाँ पे बैक पे इसके आ, जो इसकी जो पिन है जो हमने पावर ये जो प्लग के साथ हमने इसको अटैच करना है वो यूं यहाँ पे ये पिन लगती है और यहाँ पिन अटैच करने के बाद हम इसको लगा देते हैं जहाँ पे हमें इलेक्ट्रिक सप्लाई जहाँ से हमें मिलती है, यानी उसको एक्सटेंशन के साथ, ठीक है, या आप प्लग के साथ लगा दें। और उसके बाद आपने ये इसको जो आप इसका इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें जो कमाल क्या है इस Dr Pen की, सबसे जो कमाल चीज़ है, अच्छा ऐसे भी Dr Pens आते हैं कि जो बैटरी से चलते हैं, यानी आपको ये लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बैटरी के साथ नहीं चलता है, ये आप इसको आपको अटैच करना पड़ेगा इसके साथ, बिजली के साथ इसको अटैच करना पड़ेगा। और दूसरी चीज़ ये है, इसकी जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ वो आपके ये नंबर्स हैं, जो ये आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, ब्लर तो नहीं हो गया ये। अच्छा, ये जो नंबर्स हैं ये इस चीज़ का तयन करते हैं, जैसे अब वन, वन एम, एम एम यानी इसकी डेप्थ है point seven five, point five, point two five, zero. ये फिर इसी तरह टू पे भी डेप्थ, यानी जितनी ज़्यादा आपने डेप्थ में इसको पेनेट्रेट करेंगे, नीडल्स को पेनेट्रेट करेंगे, उतनी ही ज़्यादा आपके जो प्रोडक्ट है वो उतनी डीपली जाके वर्क करेगी। लेकिन जितनी गहराई होगी उसमें आपको थोड़ी सी तकलीफ तकलीफ इस तरह के आप हो सकती है कि आपको जैसे सुई की चुभन ज़्यादा महसूस होगी। और समटाइम्स अगर हम बाज़ औक़ात हमने जो जैसे एक्नी के स्कार्स हो गए या पिगमेंटेशन के लिए हम काम कर रहे होते हैं तो हमें ज़्यादा डेप्थ चाहिए होती है, और हम फिर या हमें डीप wrinkles के, के लिए काम कर रहे होते हैं तो हमें ज़्यादा डेप्थ चाहिए होती है, तो फिर उसमें ये होता है कि उसको रिकवर होने में हमें दो एक दिन लग जाते हैं आपकी स्किन को रिकवर करने में। अच्छा, इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये नीडल्स हैं, ठीक है। और नीडल्स के ऊपर इस तरह, जैसे अब यहाँ पे इसके ऊपर लिखा हुआ है नैनो नीडल, और इस नीडल के ऊपर लिखा हुआ है ये थर्टी सिक्स नीडल्स, ठीक है। इसका नीडल्स जो हैं ये आपको, मैं आपको दिखाती हूँ, मैं एक कार्टेज खोलती हूँ और मैं आपको इसका दिखाती हूँ कि ये, ये देखिए, ये इस तरह की ये लुक करती है ये। और जब हम ये अपना काम कर रही होती है तो ये देखिए इसकी आगे नीडल्स आपको अगर सही से न, ये इसके साथ नीडल्स हैं, छोटी छोटी बारीक बारीक नीडल्स होती हैं, ये नैनो नीडल्स हैं। चूँकि ये नैनो नीडल होने की वजह से बहुत ये ना महसूस नहीं होता। जब आप इन नैनो नीडल के साथ काम कर रहे होते हैं आपको बिल्कुल नहीं पता चलता अपनी स्किन के ऊपर कि इसकी कोई ऐसी चुभन नहीं होती। लेकिन जितनी आप जैसे नाइन नीडल्स हैं, नाइन नीडल होती है, ट्वेल्व नीडल होती है, ट्वेंटी फोर नीडल होती है, थर्टी नीडल होती है, थर्टी सिक्स नीडल होती है और फोर्टी टू नीडल्स तक हमारे पास आपको ये कार्टेज मिल जाते हैं। जो यानी जितनी नीडल्स कम होंगी उसमें यह है कि वो उतनी स्पेस जो है ना, जैसे अगर एक जिसकी एक साइज तो आगे से इसका नीडल का उतना ही होता है, लाइक इतने अगर इसके है तो इसके अंदर अगर नौ नीडल्स लगी हुई हैं, नाइन नीडल्स, तो वो दूर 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 करके लगी होंगी और वो स्किन के ऊपर जब वो स्टैम्प करेंगी तो वो भी इस तरह दूर दूर से करेंगी और आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। जितनी ज़्यादा नीडल्स होंगी, जैसे कि अगर आप थर्टी सिक्स नीडल्स के साथ काम कर रहे हैं या ट्वेंटी फोर नीडल्स के साथ काम कर रहे हैं तो वो उतनी ज़्यादा क्लोज क्लोज आपके पोर्स के ऊपर वर्क करेंगी। लेकिन जो अगर आप स्किन रिजुविनेशन के लिए काम कर रहे हैं, स्किन ग्लो के लिए काम कर रहे हैं, तो बेस्ट है कि आप ट्वेल्व नीडल्स के साथ भी काम कर सकते हैं, ट्वेंटी फोर नीडल्स के साथ भी काम कर सकते हैं। अच्छा, अब बात आती है कि हम जो नीडल्स हैं उनकी कितनी लेंथ या डेप्थ होनी चाहिए जब आपको जब ये आप प्रोसेस कर रहे होते हैं तो कितनी डेप्थ में होना चाहिए नीडल को, जो कि मैंने आपको Dr Pen के इस पे बताया था।
ये जो डेप्थ है ये मैंने आपको दिखाई थी कि कितनी डेप्थ जहाँ से पता चलता है कि आपने डेप्थ रखनी है। तो मैं आपको डेप्थ के हवाले से आपको बताती चलूं कि अगर आपने सिंपल सीरम की एब्जॉर्प्शन के लिए आपने Dr Pen इस्तेमाल किए, किसी भी टाइप के सीरम, चाहे वो wrinkles के लिए कर रही हैं, चाहे वो आप किसी भी पर्पज़ के लिए सीरम इस्तेमाल कर रही हैं, तो आपने उसके लिए जो Dr Pen के नीडल की जो डेप्थ रखनी है, आपने वहां से Dr Pen से फिक्स करनी है, वो आप अगर पॉइंट फाइव, पॉइंट टू फाइव आपने एम एम रखी है तो वो आप हर दूसरे दिन इस ये ट्रीटमेंट अपना कर सकती हैं। पॉइंट टू फाइव एम एम जो है वो हर दूसरे दिन आप इसको सीरम की इंग्रेडिएंट्स के एब्जॉर्प्शन के लिए यूज कर सकती हैं। अगर आप स्कारिंग के लिए कर रही हैं तो आपको वन एम एम से वन पॉइंट फाइव एम एम आपको नीडल की डेप्थ रखनी होगी। हाइपर पिगमेंटेशन के लिए आपको पॉइंट टू फाइव एम एम से वन एम एम डेप्थ, यानी आप कम से स्टार्ट करेंगी और फिर जैसे जैसे आपकी सिटिंग्स ज्यादा होती जाएंगी तो आपने इसकी डेप्थ बढ़ाते जानी है। फिर आपने लूज स्किन और सन डैमेज के लिए पॉइंट फाइव एम एम से वन पॉइंट फाइव एम एम आप यूज करेंगी। स्ट्रेच मार्क्स के लिए आप वन पॉइंट फाइव एम एम से टू पॉइंट फाइव एम एम आपने नीडल की डेप्थ रखनी है और ये सबसे ज्यादा जो है ना डीप है, मतलब स्ट्रेच मार्क के लिए सबसे ज्यादा डीप आप इस्तेमाल कर सकती हैं, बाकी किसी पर्पस के लिए आप पॉइंट टू फाइव तक नहीं जाएंगी। अनइवन स्किन टोन और को इम्प्रूव करने के लिए और स्किन टेक्सचर को इम्प्रूव करने के लिए आप पॉइंट फाइव एम एम से वन एम एम आप यूज कर सकती हैं नीडल की डेप्थ। और fine lines और डीप लाइंस के लिए आप पॉइंट फाइव से वन पॉइंट फाइव एम एम आप यूज कर सकती हैं। अब एक क्वेश्चन आ जाता है कि आपको कितने अरसे बाद आ, ये माइक्रो नीडल करनी चाहिए, microneedling करनी चाहिए अगर आप घर में कर रही हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक आइडिया दे देती हूँ कि अगर आप पॉइंट टू फाइव एम एम डेप्थ में नीडल यूज कर रही हैं तो आप हर दूसरे दिन इसको यूज कर सकती हैं, आप Dr Pen को इस्तेमाल कर सकती हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि एक दफा जो आपने नीडल इस्तेमाल की उसको दोबारा अपने फेस पे मत यूज कीजिएगा। ये ऑलरेडी स्टेरिलाइज्ड वो पैकिंग होती है और अगर आपने इसको सेकंड टाइम अगर यूज भी करना है तो फिर आपने इसको स्टेरिलाइज करके यूज करना है, क्योंकि आपकी स्किन का मामला है, नीडल्स हैं, सो बी केयरफुल। आपने अपनी एक स्किन की नीडल दूसरे स्किन के ऊपर किसी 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 सूरत आपने इस्तेमाल नहीं करनी है। प्लीज बी केयरफुल। आपने जो नीडल अपने फेस पे इस्तेमाल करेंगी वो किसी दूसरे के फेस पे नहीं इस्तेमाल करेंगी और ना ही किसी दूसरे के की नीडल अपने फेस पे यूज करवाएंगी। और इसमें यह है कि आप जब भी अगर प्रोफेशनली ये ट्रीटमेंट लेने जा रही हैं तो आप उनसे ब्यूटिशियन से रिक्वेस्ट करें कि वो आपको इस तरीके की इस तरीके की वो आपको सील्ड जो है वो आपके सामने खोले, नीडल या कार्टेज खोले और वो आपके सामने Dr Pen के अंदर लगाए ताकि आपको आम, आपको कोई शक शुबा ना रहे। फिर मैं अब दोबारा उस पर आती हूँ कि अगर आप पॉइंट फाइव एम एम की नीडल इस्तेमाल कर रही हैं तो आपने हफ्ते में एक से तीन दफ़ा आप इसको यूज़ करेंगी। तो आप पहले हफ्ते में एक दफ़ा यूज़ करें, दूसरे हफ्ते में आप दो दफ़ा कर लें और तीसरे हफ्ते में थ्री टाइम्स आप इसको यूज़ कर लें। अगर आप वन एम एम डेप्थ में आप नीडल इस्तेमाल कर रही हैं तो दो हफ्तों में एक दफ़ा, और अगर आप पंद्रह सॉरी वन पॉइंट फाइव एम एम की डेप्थ की नीडल इस्तेमाल कर रही हैं तो आपको तीन से चार हफ्तों में एक बार, और अगर आप दो से 2.5 एम एम डेप्थ इस्तेमाल कर रही हैं तो ये छः हफ्तों में एक दफ़ा ये इसके इतनी डेप्थ की नीडल इस्तेमाल करेंगी। और इसमें आपको प्रोफेशनल जो सुपरविजन है उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। आप घर में मत इस्तेमाल कीजिएगा इतनी डेप्थ में, क्योंकि स्किन रैप्चर भी हो सकती है। अब मैं आपको बताऊंगी कि जो नीडल्स हैं एक कार्टेज में कितनी नीडल्स किस मकसद के लिए इस्तेमाल होती हैं। आप कोशिश करें जब भी आप Dr Pen की नीडल्स लें तो आप इकट्ठा पैक पाँच का पैक या दस का पैक या बीस का पैक एक साथ ले लें, ताकि अगर आप रेगुलर घर में इस्तेमाल कर रही हैं तो आपको आसानी रहे और हर दफ़ा आपको ख़रीदनी ना पड़े। इकट्ठी लेंगी तो आपको सस्ती भी पड़ेंगी। अब आप, अगर आप नाइन पिन ले रही हैं तो ये बेसिकली एक्नी के स्कार्स को रिपेयर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, स्ट्रेच मार्क्स के लिए और डीप wrinkles के लिए। नाइन पिन्स जो है वो नाइन पिन वाला कार्टेज अगर आप लेंगी तो वो आपके लिए बेस्ट है। ट्वेल्व पिन जो है वो रिपेयर करता है एक्नी स्कार्स को, स्ट्रेच मार्क्स को कम करने के लिए और wrinkles के लिए। थर्टी सिक्स नीडल्स जो हैं ये वाइटनिंग के लिए, डार्क स्पॉट्स रिमूवल के लिए, स्किन रिजुविनेशन के लिए और पोर्स को श्रिंक करने के लिए। और जो फोर्टी टू नीडल्स हैं ये स्किन डिस्कलरेशन को ठीक करने के लिए, डार्क स्पॉट्स के रिमूवल के लिए और स्किन रिजुविनेशन के लिए और साथ साथ जो पोर्स हैं उनको श्रिंक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और जो नैनो नीडल्स होती हैं ये पेनलेस होती हैं और ये सिर्फ न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट्स को आपकी स्किन के अंदर एब्जॉर्ब करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। किसी भी किस्म की आपने अगर सीरम को जस्ट अपने प्रोडक्ट की पेनिट्रेशन के लिए अगर आपने आ, उसको यूज़ करना है तो आप नैनो नीडल इस्तेमाल करें, वो आपके लिए सबसे बेस्ट है। तो I hope कि आज की जो ये वीडियो है ये काफ़ी आपके लिए मददगार साबित होगी जब आप Dr Pen को अपने पर्सनल इस्तेमाल में रखेंगे या प्रोफेशनल यूज़ में रखेंगे, आपको ये बहुत हेल्प करेगी।
कि आप ये Dr Pen का इस्तेमाल कैसे करें। मेरी अगली वीडियो जो है वो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी कि आप BB Glow का ट्रीटमेंट घर पे अपने ऊपर कैसे कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार करेंगे और अगली वीडियो का इंतज़ार करने से पहले आपने जो काम लाजमी करना है, आप वीडियो को लाइक करें, अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, क्योंकि मेरी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगी आपको नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पे मिल जाएगा और आप मेरी वीडियो बगैर किसी इंतज़ार के आप फौरी तौर पे देख सकेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।